हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ जाली वाला Basket बनाने की विधि शेयर कर रही हूँ। ये जाली मुझे बिग Basket ने प्याज के साथ भेजा है और मैंने इस जाली का Basket इसलिए बनाया है कि बरसात के दिनों में प्याज सड़े गले नहीं। इसे बनाना बहुत आसान है। तो देखिए, मैंने एल्युमिनियम फॉइल लिया है जिससे लंच वगैरह बच्चों का रैप करते हैं और उसको लपेट लपेट कर एक मोटी सी स्ट्रिंग बना लिया है और इस स्ट्रिंग को मैंने जाली के Basket के मुंह के चारों तरफ लपेट दिया है ताकि Basket को सपोर्ट मिले और उसका मुंह खुला रहे। ऐसा करने से हर बार प्याज निकालने में बहुत आसानी होती है और इस जाली की वजह से बरसात के दिनों में प्याज सड़ता गलता नहीं है। आमतौर से हम प्याज को बचाने के लिए या तो बेड के नीचे इसे फैला देते हैं या डाइनिंग टेबल के नीचे इसे फैला देते हैं, जो देखने में अच्छा न, लगता नहीं है और झाड़ू देने पर हर बार उसके पत्ते बिखर जाते हैं। तो इस तरह से बना लेने के बाद दो दो के जी प्याज को हम आ, Basket में रख सकते हैं। डाइनिंग टेबल के नीचे एक के ऊपर एक भी इसे रखा जा सकता है, दो जो देखने में बुरा नहीं लगता और काम जितना प्याज की ज़रूरत हो हम उतना निकाल सकते हैं। मेरे लिए ये फ़ायदे की बात है कि हमारे वेजिटेबल Basket का कॉर्नर बहुत ही वाइड था, जिसकी वजह से प्याज गिर जाता था और ऐसा करने से मुझे प्याज रखने में बड़ी राहत मिली। साथ ही प्याज बरसात में महीनों सुरक्षित रहेगा, सड़े गलेगा नहीं, फ्रेश बना रहेगा। तो आप भी इसे इसी तरह बनाएं, बिल्कुल ज़ीरो खर्चे पे बनाएं, आपको ज़रूर अच्छा लगेगा। आप अपने अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करें और अगर पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करें। तो उम्मीद है आज की वीडियो को आपने एंजॉय किया होगा। Thank you for watching.